आज हम सिखेंगे कुछ common words जो कि बहुत useful है spoken के लिए So first word is भेंगा भेंगा कुछ इस तरह को होता है इसमें आखे कुछ इस तरह से टेड़ी होती है By the way भेंगे को में इंग्लिश में बोलता है cross-eyed cross-eyed मतलब भेंगा next लंगडा लंगडा जो एक पैर से चलता है लंगडा कर या बैसाखे लेकर लंगडे को में इंग्लिश में बोलता है lame lame मतलब लंगडा next काना मतलब जिसकी एक ही आँखों उसे काना बोलते है काना को में इंग्लिश में बोलते है one-eyed one-eyed मतलब काना next खबू जो अपना खबात यानि कि बाया हाथ ज़्यादा इस्तिमाल करता है खबू को मिंगलिश हम बोलते हैं लेफ्टी मतलब खबू और जो दाया हाथ ज़्यादा इस्तिमाल करता है उसे हम बोलते हैं राइटी नेक्स्ट गोबर जो गायादी का गोबर होता है जिससे उपले बनते है गोबर को में इंगलिशम बोलते है डंग या फिर आप इसको काव डंग भी बोल सकते हो next उल्टा लटकना कुछ इस तरह से लटकना टांगे उपर और से नीचे करके उल्टे लटकने को में इंगलिशम बोलते है hang upside down hang upside down मतलब उल्टा लटकना जैसे इसका एक example है उल्टा मतल लटको इसे हम इंगलिशम बोलेंगे don't hang upside down don't hang upside down मतलब उल्टा मतल लटको next चाटना कुछ इस तरह से ice cream वगएरे को चाटना या फिर कुट्ता चाटता है में कई बार चाटने को में इंगलिशम बोलते है lick lick मतलब चाटना जैसे इसका एक example है मैं ice cream चाट रहा हूँ इसे हम इंगलिशम में बोलेंगे I am licking the ice cream I am licking the ice cream मतलब मैं ice cream चाट रहा हूँ next सुलाना बच्चे को सुलाते हैं हम कुछ इस तरह से सुलाने को हम इंगलिशम बोलते है put to sleep put to sleep मतलब सुलाना जैसे इसका एक example है बच्चे को सुला दो इसे हम इंगलिशम बोलेंगे put the baby to sleep put the baby to sleep मतलब बच्चे को सुला दो अगर आपको मेरी वीडियों helpful लग रही है तो please मेरे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मैं आपके लिए मैनत करता हूँ और like and share भी कर दीजिए अपने friends के साथ और bell button भी प्रेस कर दीजिए ताकि notification आपको मिल जाए next step भगा देना कुछ इस्तरा से हम कुट्ते या बिल्ली वगर को भगा देते हैं बाइदवे बगा देने को मिल्ली को भगा देना जैसिसका एक एक अग्जाम्पल है बिल्ली को भगा दो इसे हम इंगली बोलेंगे run of the cat run of the cat मतलब बिल्ली को भगा दो Next लपेटना, कुछ इस तरह से हम चटाई या चदर वगर को लपेटते हैं, लपेटने को मिंगलिशों बोलते हैं, roll up, roll up मतलब लपेटना, जैसे इसका एक एक अग्जामपल है, चदर को लपेट दो, इसे हम इंगलिश में बोलेंगे, roll up the bed sheet, roll up the bed sheet मतलब चदर को लपेट द Next बिचाना, कुछ इस तरह से हम कारपेट वगर को बिचाते हैं, बिचाने को हम इंगलिश में बोलते हैं, roll down, roll down मतलब बिचाना, जैसे इसका एक एक अग्जामपल है, चटाई बिचादो, इसे हम इंगलिश में बोलेंगे, roll down the carpet, roll down the carpet मतलब चटाई बिचादो Next मर्हम, जो हम घाव अगरह पर लगाते हैं, मर्हम को हम इंग्लिश में बोलते हैं, ointment मतलब मर्हम, इसे हम इंगलिश में बोलेंगे, apply the ointment on the wound, मतलब घाव पर मर्हम लगा लो Next रिष्टा ढूंणना हम रिष्टा ढूंदते हैं किसी लड़की या लड़की के लिए By the way रिष्टा ढूंदने को अंगलिश में बोलते है Search the match Search the match मतलब रिष्टा ढूंदना जैसे इसका एक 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 अगजामपल है हम अपने बेटे के लिए रिष्टा ढूंड रहे हैं इसे हम English में बोलेंगे We are searching the match for our son We are searching the match for our son मतलब हम अपने बेटे के लिए रिष्टा ढूंड रहे हैं Next, नीद खराब करना कई बार हमारी मम्मी या कोई family member नीद खराब कर देते हैं By the way, नीद खराब करने को में इंगलीश में बोलते हैं Disturb the sleep Disturb the sleep मतलब नीद खराब करना जैसे इसका एक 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 अग्जामपल है तुमने मेरी नीद खराब कर दी इसे हम English में बोलेंगे You disturbed my sleep You disturbed my sleep मतलब तुमने मेरी नीद खराब कर दी Next, आँखो पर पट्टी बांदना कुछ इस तरह से हम आँखो पर पट्टी बांदते हैं आँखो पर पट्टी बांदने को में इंगलीश में बोलते हैं Blindfold Blindfold मतलब आँखो पर पट्टी बांदना जैसे इसका एक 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 जामपल है उसकी आँखों पर पट्टी बांदो इसे हम इंगलिश हम बोलेंगे blindfold him blindfold him मतलब उसकी आँखों पर पट्टी बांदो next ओक लगाना कुछ इस तरह से पानी पीने के लिए हम ओक लगाते हैं by the way ओक लगाने को हम इंगलिश हम बोलते है cup the hands cup the hands मतलब ओक लगाना जैसे इसका एक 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 जामपल है ओक लगाकर पानी पीलो इसे हम इंगलिश में बोलेंगे cup your hands to drink water cup your hands to drink water मतलब ओक लगाकर पानी पीलो and the last one is पूच हिलाना कुछ इस तरह से कुट्टा अकसर पूच हिलाता है जब वो हमारे साथ खेलता है पूच हिलाने को हम इंगलिश में बोलते है whip the tail whip the tail मतलब पूच हिलाना जैसे इसका एक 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 जामपल है कुट्टा अपनी पूच हिला रहा है इसे हम इंगलिश में बोलेंगे the dog is whipping his tail the dog is whipping his tail मतलब कुत्ता अपनी पूछ ही ला रहा है इन दोनों के अंसेज राइट कर दीजिए कमेंट सेक्षिन में और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज जाने से पहले मेरे चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक एंड शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ मिलते नेक्स वीडियो में बाई